नमस्कार आज हमारे पास है फिर से E-Gate के तरफ से ये K9 Android प्रोजेक्टर ये कंपनी का हाइस्ट मॉडल है इसमें पिक्चर क्वालिटी के सांसांस साउंड क्वालिटी भी काफी बहतर है और इसकी जो पिक्चर रिजिलेशन हैं काफी अच्छा है E-Gate के तरफ से इसका मॉडल नमबर है K9 Real Android ये स्मार्ट प्रोजेक्टर काफी अच्छे रिजिलेशन के शांत आता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है आज हम इसको अन्वाक्स करेंगे कंपनी के तरफ से ये तीसरा मॉडल है इसके दो लोगर वैरियंट जो है उनका वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिलेगा जो की I9 HD है और एक Android है और ये हमारे पास है EC कंपनी का E-Gate का K9 Real Android स्मार्ट प्रोजेक्टर चलिए सुरू करते हैं इसको देखते हैं क्या क्या इसके साथ ऐसे सरीज हैं चूंकि इसकी पैकिंग पिछले दो वैरियंट जो है उनसे डिफरेंट है ये रिमोट और डेटा केबिल के लिए यहां से अलग एक कंपार्टमेंट है अलग बॉक्स इसमें दिया गया है और ये मैन यूनिट है प्रोजेक्टर इस बॉक्स में है रिमोट और इस यूज़ल जो केविल आती है इसके साथ में यह पावर केविल है और यह साउंड के लिए कुछ एजक्टर पिन है और एजक्टर पिन नहीं साउंड के लिए यह पेंस हैं तो यह है मैन यूनिट प्रोजेक्टर ब्लेक कलर का के नाइन एंड पहले वीडियो में बताया उसके अपेक्छा यह हायर वर्जन है हायर मॉडल है इसकी फिनिसिंग भी काफी डिफरेंट है और काफी अच्छी यह क्वालिटी इसकी है सबसे पहले यह ओन आफ का स्विच है यह LED इंडिकेटर है यह मेन्यू है सेटिंग्स है और यह एरो की है और यह बैक यह काफी इसमें लाइनिंग बनी हुई है बहुत अच्छा इसमसील है और यह जैसा कि आप देखेंगे यह फोकस के लिए है यह की स्टॉन है जो कि इस तर इसे यहां पर इंडिकेट नहीं किया गया जैसे कि इसमें लिखा हुआ फोकस है कि स्टॉन है कि यह पावर यूनिट पावर प्लक है यह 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 इसका लेंस है लेंस क्वालिटी भी काफी अच्छी है और यह है कि साउंड के लिए यह एबी है यह एस डी एमाइए है यह पीसी लैपटॉप करेक्ट करने के लिए यह मैमोरी कार्ड स्लॉट है यहां पर डबल स्पीकर्स के साथ यह आता है यह रिमोट का सेंसर यहां पर इ-गेट की वेजिन है इसके वाटम पैनल में आप देखेंगे यह स्क्रू है इसको उपन करेंगे यह स्टैंड पे इसको फिक्स कर सकते हैं और अगर टेबल पे इसको रखते हैं इसको हमने पावर प्लक से कनेक्ट कर दिया है और यह इसको अब हम पावर प्लक में कनेक्ट होने के बाद में यह अब रैड इसका लाइट वैलिडी लाइट है वो अन हो चुका है यह आप देखेंगे कितनी अच्छा यह टेक्स्च्चर इसका है यहां से इतना अब इसको हम आउन करेंगे अभी लाइट इसमें काफी तेज है रूम में और यह आप देखेंगे इस तरीके से इसका व्यू है यह सैटिंग्स है एफ है इसके अगर कन्फिग्रेशन की बात करें हम तो इसका डिस्प्ले एल एडी एच्डी रेडी है जो की 1080 पिक्सल का है और 1280 इंटू 720 नेटिव रिजुलेशन है इसका और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें लुमेंस जो इसका क् बताता है यह 3000 है इसका लुमें और 360 ANSI है इसका एल एडी लाइफ लॉंग लैम्प के साथ तीस हजार आर्स लाइफ है इसके और लगभग बन हाई कंट्रास्ट रेटियो प्लस 16.9 एसपेक्ट रेटियो है इसका कनेक्टिविटी की बात करें इसकी कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें दो एस्टी एमाइए पोड यूएस्वी बीजिये एबी एस्टी कार्ड स्लॉट और आडियो आउटपुट है साउंड इसके साथ इनविल्ट स्पीकर है और फाइफ बार्ट का इसमें आउटपुट है और सबसे ज्यादा इसका स्मार्ट फीचर है एंड्रोइट सिक्स पॉइंट है यह सिक्स पॉइंट जीरो क्वाइट कोर वन जीवी के साथ इसका एड्जीवी रॉम है और वाइफाई ब्लुटूथ फोर पॉइंट बायरलस स्क्रीन मिर्यरिंग और फ्रॉम एंड्रोइड आई यूएस डिवाइस है इंपॉर्टन फीचर इसका यह है कि 4D जो फोडी डिजिटल की स्टॉन है इसका 40 डिग्री टक होता है और काफी इसी के चलते इसकी काफी अच्छी क्वालिटी भी है स्क्रीन क्वालिटी 180 डिग्री तक यह 180 सेंटीमीटर तक यह होता है जिस तरीके से 32 इंच का टीवी आता है से 43 आता है उसी तरह से यह 180 इंच तक का इसको वाइड व्यू एंगल इसका बनता है यह सेटिंग्स है और यह एरो की से आप इससे ऐसे जा सकते हैं जब वाइफाई कनेक्ट करना है तो यह सेटिंग्स में आकर के वाइफाई और यह ओके प्रेस करेंगे फिर यह नीचे आप आएंगे यह वाइफाई का वो है नाम है इसका पासवर्ड डालेंगे पासवर्ड डालने के लिए आपको अगर वर्ड है नंबर है तो आपको नंबर चूस करना पड़ेगा और वर्ड है तो वर्ड कनेक्ट होने के बाद आपको यह रिमोट से इसमें आना है यह यूट्यूब है यूट्यूब को यह सेलेक्ट किया हमने अब यह यूट्यूब प्ले हो रहा है कोई भी वीडियो हमने सेलेक्ट किया है अब इसका इससे साउंड सुनेंगे इस साउंड क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है इसकी कमरे में कि यह पूरा सिनमेटिक व्यू है कि वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें आप चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ भी आप कुछ से रिलेटेड जानकारी चाहिए हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखें ऑचल हम वीडियो, तो जरूर कक्प लाइक बॉक्स करें तो तो दो बॉक्स करें लिखें